हेलो दोस्तों वेलकम टो चनल मुंडे की डारिस तो आज जो हम सॉंग करने वाले हैं सॉंग करना में अचनभी भाइ भून माम आज हम इसकी बेसिक कॉट्स करेंगे उसके साथ सरसका इंट्रो देखेंगे इसकी जो टैप्स है वो मैं अपने चैनल पर कल पोस्ट करूँगा तो आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अगर हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो प्लीज सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को जूर दबाए और हमारी वीडियो का ज़रूर अब इसमें आपने करना है इसमें आपको जो B string है उसका 8th fret और E string का 10th fret यह आपकी index finger आप 8th fret पर रहेगी और यह आपकी ring finger रहेगी 10th fret पर off E string तो आपको करना है one two one two one one two one two one ठीक है उसके बाद आपको 10th fret of B and 7th fret of E इस तरीके से इसमें आपको करना है one two one two one ठीक है तो इस वाले pattern में one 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 two one two one one two one one two one ठीक है यह आप दो बार repeat करेंगे अब इस इस वाले part में जो chord यूज करेंगे वो होगी G chord इस तरीके से और background music में और इस वाले part में जो आप chord यूज करेंगे वो होगी C add 9 ठीक है so this song में जो chord यूज हूई है वो है G major C add 9 E minor E minor में आप नीचे की यह दो string है उसको आप प्रेस ही रहें देंगे and D D में मतलब actual D नहीं है इसमें सिर्फ यह दो string ऐसे दबाएंगे और यह वाली जो chart में दे रखा है उपर उसमें देखी कैसे यह है इसमें जो G string की 2nd fret नहीं किसे रहेंगे तो यह song को मैंने easy बनाने की कोशिश की है थाकि beginners भी इसको प्ले कर सके तो इसमें chords मैंने simple रखने की कोशिश की है इसका जो string pattern है वो है अगर आप श्रम पर नहीं है तो आप अपने साफ से कोई भी श्रम पर ले सकते हैं जो आपको comfortable हो जैसे beginners down, up, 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 beginners यह वाला pattern भी बजा सकते है easily तो चलिए अब मैं song प्ले करता हूं उसके साथ chords प्ले करता हूं अब देखिए song किस तरीके से बजएगा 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 अधी मुझे में कुछे को नहीं इसमें जो आगे की जो वर्स होगी बात है जो कहीं थी उसमें भी same chord same pattern चलेगा जैसे की G, C, E minor and C ठीक है और इसके आगे जो वर्स है उसमें भी same chord sharing की जो मैंने इससे पहले वाले वर्स में बजाई है so thank you for watching अगर हमारा lesson आपको पसंद आया है तो please वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को जरू सब्सक्राइब करें और हमारी playlist को चेक करें उसमें हमने पहले बहुत सारी tutorials आर रखे हैं finger style tutorials भी हैं हमारे चैनल